नमस्कार दोस्तों, तो जिस टॉपिक पर आज हम चर्चा करने वाले हैं वो ये है कि हाँ जी 80G 12AA होता क्या है, किस तरीके से इसका विवरण किया जा सकता है और किस तरीके से इसका फायदा सेक्शन 8 कंपनीज उठा सकती हैं या सेक्शन 8 कंपनी को इसके बेनिफिट्स किस तरीके से मिलते हैं। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा, बीच में कहीं भी स्किप मत कीजिएगा। आज हमारे साथ हैं subject matter expert Arpit ji. Arpit ji, आपका स्वागत है। थोड़ा सा बताएं कि हाँ जी 80G और 12AA क्यों इंपॉर्टेंट होता है किसी भी सेक्शन 8 कंपनी के लिए या किसी भी NGO के लिए।
सर किसी भी NGO के बेनिफिट के लिए या उनके फ्यूचर को सिक्योर करने के लिए या उनके पास आगे अपने एक्टिविटीज को बढ़ाने के लिए फंड्स चाहिए। अब फंड सर उनको कहाँ से मिलेंगे? या तो अपने खुद के फंड्स लगाएंगे या वो पब्लिक के पास जाएंगे थ्रू डोनेशंस, या वो एक गवर्नमेंट ग्रांट के पास जा सकते हैं। गवर्नमेंट ग्रांट्स इजीली नहीं मिल पाते हैं because sir हमें अपनी बैलेंस शीट्स लगानी है, हमें अपना रिकॉर्ड दिखाना है। पर सर पब्लिक के डोनेशंस अगर हम लोग मांगने जाएंगे तो पब्लिक को क्या बेनिफिट होगा? क्योंकि आजकल सर सब लोगों को अपना बेनिफिट चाहिए। इसी चीज के लिए सर 80G एक सेक्शन है as per the income tax act 1961, जिसमें यह प्रोवाइड किया गया है कि कोई भी पर्सन अगर किसी NGO में इन्वेस्ट करता है या डोनेट करता है या तो उनको 50% की टैक्स एग्जेम्पशन मिलेंगी उनको पर्सनल ITR में। तो ये सर बहुत बड़ा एक जिसको बोलते हैं एग्जेम्पशन है कुछ भी सैलरीड क्लास के लिए या कोई बिजनेस क्लास के लिए कि अगर कोई 1 लाख रुपीस डोनेट कर रहा है किसी NGO में जो 80G के अंदर रजिस्टर्ड है तो उनको 50% की टैक्स एग्जेम्पशन, मतलब 50,000 की स्ट्रेट अवे टैक्स एग्जेम्पशन मिलेगी। हालांकि सर इसके बहुत ज्यादा पूरे अपने प्रोसीजर्स हैं, आपको एग्जेम्पशन लेने के लिए पूरे कुछ फॉर्म्स फाइलिंग करनी पड़ती है, कुछ कंप्लायंसेस करने पड़ते हैं, but that is sir other thing. But अगर हम लोग 80G की बात करें तो किसी भी अगर NGO को डोनेशन चाहिए, किसी भी NGO को अगर अपने आप डोनेशन इनकम बढ़ानी है, डोनेशंस बढ़ानी है ताकि वो उस एक्टिविटी में ज्यादा काम कर सके, तो उनको 80G का registration बिल्कुल लेना चाहिए। और बिना 80G के registration के लिए आप मान के चलिए आप डोनेशंस तो ग्रैब जरूर कर लेंगे, at any point of time हम डोनेशन बहुत अच्छी तरह ले लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर जब भी आपको कोई CSR की फंडिंग चाहिए होगी या कोई ऐसी आपको फंडिंग चाहिए होगी जहां पे या कोई ऐसा डोनर होगा जो आपको एक अच्छा खासा एक अमाउंट दे रहा होगा, जो आपके एक्टिविटीज से खुश है, जो NGO से खुश है, पर वो भी चाहेगा कि उनको इनकम टैक्स में रिबेट मिले, तो उस चीज के लिए आपको 80G का registration जरूर लेना चाहिए।
ओके, थोड़ा सा मुझे ये भी बताइए जी, 80G और 12AA की एप्लीकेशन एक साथ फाइल हो सकती है क्या?
सर बिल्कुल सर, 80G और 12AA की एप्लीकेशन बिल्कुल एक साथ फाइल होती है। और 12A क्या है सर? 12A एक सेक्शन है इनकम टैक्स एक्ट में जिसमें 15% की इनकम टैक्स में रिबेट मिलती है एक NGO को। तो अगर हम लोग 80G की बात करें तो it is purely based on the donor, donor को टैक्स एग्जेम्पशन मिलेगी। पर अगर 12A की बात करें तो 12A में NGO को टैक्स की एग्जेम्पशन मिलेगी। तो ये सिमिलर अदर वे अराउंड नहीं है, ये दोनों को हैंड इन हैंड चल रहे हैं 80G और 12A, और एक किसी भी NGO को दोनों एक साथ अप्लाई करने चाहिए ताकि at least at any point of time वो अपना जो पैसा बचाएंगे 15% उसी को भी एक्टिविटी में लगाएंगे। सर ये 12A आया ही इसलिए है कि जो भी पैसा वो बचाएं, जितना भी पैसा वो लोग बचाएंगे 12A से 15%, that has to be reinvested in the activity of the NGO। Sir ऐसा नहीं है कि मैंने 12A की एग्जेम्पशन लेके और 15% बचा के और मैंने अपने आप को पर्सनल बेनिफिट दे दिया या अपने डायरेक्टर से अपनी सैलरी ले ली, ऐसा नहीं है। वो उसमें उस एक्टिविटी में री इन्वेस्टेड होना चाहिए, तभी हम लोगों को उसका बेनिफिट मिलेगा।
ओके, अब मैं एक चीज और पूछना चाहूंगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है? अगर हम सपोज 80G या 12AA के लिए जाते हैं तो किन किन एलिजिबिलिटी फैक्टर्स को देखा जाता है या हमें देखना चाहिए?
सर देखिए, as far as right now is concern, अभी जैसे सिनेरियो चल रहे हैं, आप डे 1 पे भी अपना 80G और 12A को अप्लाई कर सकते हैं, बट आपको जो भी मिलेगा वो that will be provisional, that will be for 3 years। तो 3 इयर्स के लिए आपको प्रोविजनल 80G और 12A का registration मिलेगा। विद इन the 3 years आपको एक अपने फुल फ्लेज्ड 80G और 12A के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, जिसमें आपको पूरी अपनी एक्टिविटी रिपोर्ट, अपनी बैलेंस शीट्स, अपने सारी बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट्स, अपना पैन कार्ड, अगर आपका सेक्शन 8 है तो MOA और AOA, अगर ट्रस्ट है तो ट्रस्ट डीड, अगर सोसाइटी है तो सोसाइटी के बायलॉज, ये सारी चीजें आपको लगानी पड़ेंगी। That will be physically be inspected by the ITO। वो ITO income tax officer आपके पर्सनली कुछ चीजें चेक करेंगे और उसके बाद आपको 3 साल के लिए फुल फ्लेज मिलेगा। पर लेकिन for the as far as provisional is concern, provisional आप डे 1 पे भी अप्लाई कर सकते हैं। सर पहले ये हुआ क्यों, पहले ये 3 नहीं होता था, ये इसलिए आया गया क्योंकि डे 1 पे भी किसी NGO को अगर डोनेशन चाहिए तो वो ले सकता है, इसलिए प्रोविजनल लाया गया है कि अगर कोई भी, अगर आपको कोई बेशक 1 लाख रुपीस का छोटा सा डोनेशन अगर आपको मिल रहा है तो वो भी आप ग्रैब कर सकें, जो डोनर है उनको भी इनकम टैक्स में रिबेट मिलेगी।
ओके, तो डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगते हैं, कुछ आप मुझको बताएंगे थोड़ा सा कि हाँ जी 80G 12AA में क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है, किस तरीके से रिक्वायरमेंट्स होती है?
सर सेक्शन 8 कंपनीज के लिए सर सबसे पहले सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन हमें चाहिए, कंपनी का MOA और AOA हमें चाहिए, जो भी आपके डायरेक्टर्स हैं उनके हमें पैन कार्ड, आधार कार्ड, उनकी KYCs proper चाहिए, PAN card, Aadhaar card, email ID और फोन नंबर। हमें अगर आपको कुछ टाइम हो चुका है, एक या सवा साल हो चुका है, तो हमें एक्टिविटी रिपोर्ट चाहिए। उस एक्टिविटी रिपोर्ट से हम लोग आपका 80G और आपका 12A apply करेंगे, जिसमें ये चीज लिखा जाएगा कि हमने पिछले जितने भी टाइम आपने काम किया, आपने क्या क्या किया है और आपने पब्लिक वेलफेयर के लिए क्या किया है, जो आपके ऑब्जेक्ट्स हैं आपने उनके लिए क्या किया है।
ये कुछ बहुत बेसिक डॉक्यूमेंट्स हैं सर जो हमें चाहिए होते हैं। अगर आपके कुछ बैलेंस शीट्स हैं तो आपको वो बैलेंस शीट भी हमें प्रेजेंट करनी पड़ेगी। उसी बैलेंस शीट के अकॉर्डिंगली हम आपका 80G और 12A apply करेंगे।
ओके, थोड़ा सा मुझे ये भी बताइए कि जैसे सपोज हम 80G 12AA के लिए जाते हैं तो क्या हम बिल्कुल जैसे नई नई सेक्शन 8 कंपनी हमने इनकॉर्पोरेट करी है तो क्या ये रजिस्ट्रेशन में जा सकती है 80G 12AA के?
बिल्कुल सर, बिल्कुल, जैसे मैंने बताया सर डे 1 पे ही आप 80G और 12A के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मेरे हिसाब से आपको डे 1 पे ही करना चाहिए ताकि आप जितने भी डोनेशंस हैं आप लीजिए, आप उनका बेनिफिट लीजिए। अगर आप उनका बेनिफिट लेंगे नहीं तो आपको आप ना जिसको बोलते हैं ना पीछे हट छूट जाएंगे, क्योंकि जितने भी आजकल compare to any other NGOs वो सब आगे जा रही हैं, वो सब आगे बढ़ चढ़ के सारे कंप्लायंसेस फॉलो कर रही हैं, सारे रजिस्ट्रेशन ले रही हैं, और हम लोग अगर पीछे हट जाएंगे तो हमें दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए सर आप डे 1 पे 80G और 12A का रजिस्ट्रेशन लीजिए, आप उनका बेनिफिट अवेल कीजिए। सर इनकम टैक्स गवर्नमेंट आपके साथ खड़ी है, आपको बोल रही है आप इनकम टैक्स की एग्जेम्पशन की फैसिलिटी अवेल करो, और हम लोग खुद नहीं कर रहे पर हमें करनी चाहिए ताकि हम अपनी एक्टिविटीज को ज्यादा बढ़ा सकें, उनको ज्यादा पॉलिश कर सकें।
ओके ओके, तो अगर देखा जाए तो सर्टिफिकेट एग्जैक्टली किस तरीके का होता है, या सर्टिफिकेट जो 80G 12AA का होता है क्या वो मतलब सॉफ्ट कॉपी में मिलता है, हार्ड कॉपी में मिलता है, किस तरीके से मिलता है?
सर फॉर्म 10 होता है और हम लोगों को ये that is pure online, तो आपको सॉफ्ट कॉपी में आपको ये फॉर्म मिल जाता है, और जो 3 साल के लिए जो प्रोविजनल आता है वो आपको सॉफ्ट कॉपी में मिलता है और ये आप इजीली एक्सेस कर सकते हैं। But the application is very technical, the application is very technical, तो आपको किसी न किसी प्रोफेशनल की हेल्प लेनी पड़ेगी जो आपके ये सारी चीज़ें आपके ड्यूली कंप्लाई कर सके। और ये चीज़ें सर ये देखिए कि जो भी फॉर्म्स हैं, जो भी इनकम टैक्स की चीज़ें हैं, आजकल बहुत इजीली लोग इसको बहुत इजीली लेते हैं कि कोई दिक्कत नहीं है, हम बाद में ले लेंगे। पर ये चीज़ें हमें माननी चाहिए कि अगर आप अपनी NGO में बहुत ज़्यादा सीरियस हैं, आप अपनी एक्टिविटी में बहुत ज़्यादा कंसर्न हैं, तो आपको ज़रूर ये रजिस्ट्रेशन लेने चाहिए ताकि आप अपनी एक्टिविटी को बहुत जल्दी पॉलिश कर सकें।
ओके, तो thank you अर्पित जी, आपने बहुत ही बढ़िया तरीके से सारी चीजों को बताया। तो दोस्तों अगर आपकी कोई भी query है 80G 12AA को लेके तो नीचे दिए हुए नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। And thank you so much.